नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। भगवान विष्णु की विशेष कृपा के लिए एकादशी का व्रत बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। भगवान खुद कहते हैं, पूजा किसी का भी करो लेकिन मेरे ही पास आता है, इसलिए मेरे शरण में आ जाओ, श्री कृष्णम शरणम मम। अगर आप भगवान विष्णु भगवान कृष्ण के शरण में जाते हैं तो आपकी हर इच्छा पूर्ण हो जाती है। एकादशी का ऐसा व्रत है, अगर आप कोई भी व्रत नहीं करते हैं, सिर्फ एकादशी का व्रत करते हैं तो सारी व्रत का फल आपको इसी से मिल जाता है। तो एकादशी का व्रत अगर आप करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, क्या विशेष ध्यान रखना है, किन मंत्रों का जाप करना है और किस तरह से भगवान विष्णु की पूजा आपको एकादशी के दिन करना है, ये सारी चीज़ों की जानकारी आपको आज मैं देने जा रहा हूँ। यहाँ पर आपको ज्ञान के साथ साथ समाधान भी मिलता है, इसलिए हमारे साथ बने रहिए। और उत्पन्ना एकादशी के दिन क्या विशेष उपाय आपको करनी है ये भी चीज़ें आपको बताई जाएगी। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। भगवान विष्णु की विशेष अनुकंपा के लिए एकादशी का व्रत रखा जाता है। मार्गशीर्ष माह में पड़ने वाली एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जानते हैं। यह एकादशी मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष के दिन मनाई जाती है। इसी दिन एकादशी माता का जन्म हुआ था, इसी कारण से इस दिन को उत्पन्ना एकादशी कहा जाता है। इस दिन स्वयं भगवान विष्णु ने माता एकादशी को आशीर्वाद में इस दिन को एक महान व्रत एवं पूजा का दिन बताया था। प्रति माह दो एकादशी का महत्व पुराणों में निकलता है। सभी का फल एक समान एवं उत्तम होता है। माना जाता है कि उत्पन्ना एकादशी का व्रत रखने से मानव जाति के पहले और वर्तमान दोनों के पाप मिट जाते हैं। जो भक्त जन हर महीने आने वाली एकादशी का व्रत शुरू करना चाहते हैं, वे लोग उत्पन्ना एकादशी से ही अपने एकादशी का व्रत शुरू कर सकते हैं। यानी कि जो लोग एकादशी का व्रत एक साल तक करना चाहते हैं उन लोगों को उत्पन्ना एकादशी के दिन ही व्रत शुरू करना चाहिए, ये ज़्यादा उत्तम होता है। स्वयं भगवान कृष्ण ने युधिष्ठिर को एकादशी माता के जन्म की कथा सुनाई। सतयुग के समय एक महाबलशाली राक्षस था जिनका नाम मुर था। उसने अपने शक्ति से स्वर्गलोक को जीत लिया था। उसके पराक्रम के आगे इंद्रदेव, वायुदेव, अग्निदेव कोई भी नहीं टिक पाए थे, जिस कारण उन सभी को जीवन यापन के लिए मृत्युलोक जाना पड़ा। हताश होकर के इंद्रदेव कैलाश गए और भोलेनाथ के सामने अपने दुख और तकलीफ का वर्णन किया।
उसने प्रार्थना की कि वे उन्हें इस परेशानी से बाहर निकाले। भगवान शिव ने उन्हें विष्णु जी के पास जाने की सलाह दी। उनकी सलाह पर सभी देवता क्षीर सागर पहुंचे, जहां विष्णु जी निद्रा में थे। सभी ने इंतजार किया। कुछ समय बाद विष्णु जी के नेत्र खुले, तब सभी देवताओं ने उनकी स्तुति की। भगवान विष्णु ने उनसे क्षीर सागर आने का कारण पूछा। तब इंद्रदेव ने उन्हें विस्तार से बताया किस तरह मुर नामक राक्षस ने सभी देवताओं को मृत्युलोक में जाने के लिए विवश कर दिया। सारा वृत्तांत सुन विष्णु जी ने कहा, ऐसा कौन बलशाली है जिसके सामने देवता नहीं टिक पाए। तब इंद्र ने राक्षस के बारे में विस्तार से बताया कि इस राक्षस का नाम मुर है, उसके पिता का नाम नारी जंग है, यह ब्रह्मवंशज है। उसकी नगरी का नाम चंद्रावती है। उसने अपने बल से सभी देवताओं को हरा दिया और उनका कार्य स्वयं करने लगा है। वही सूर्य है, वही मेघ है, वही हवा और वर्षा का जल है। उसे हरा कर हमारी रक्षा करे नारायण। इस तरह से सभी देवताओं ने उनसे स्तुति की, उनसे उनसे निवेदन किया। पूरा वर्णन सुनने के बाद भगवान विष्णु ने इंद्र को आश्वासन दिया कि वो उन्हें इस विपत्ति के से निकालेंगे। इस प्रकार विष्णु जी मूर देश से युद्ध करने उनकी नगरी चंद्रावती जाते हैं। मूर और विष्णु जी के मध्य युद्ध प्रारंभ होता है। कई वर्षों तक युद्ध चलता है। कई प्रचंड अस्त्र शस्त्र का उपयोग किया जाता है और दोनों का बल एक समान एक दूसरे से टकरा रहा था। कई दिनों बाद दोनों में मलयुद्ध शुरू हो गया। दोनों लड़ते ही रहे, कई वर्ष बीत गए। उसके बाद उनके बीच युद्ध में भगवान विष्णु का निद्रा आने लगा और वे बद्री का आश्रम चले गए। शयन करने के लिए भगवान हेमवती नामक एक गुफा में चले गए। मुर भी उनके पीछे घुसा और शयन करते भगवान को देख मारने को आतुर हुआ। जैसे ही उसने शस्त्र उठाया, भगवान के अंदर से एक सुंदर कन्या निकली और उसने मूर से युद्ध किया। दोनों के मध्य घमासान युद्ध हुआ, जिसमें मूर मूर्छित हो गया। बाद में उसका मस्तक धड़ से अलग कर दिया गया। उसके मरते ही दानव भाग गए और देवता इंद्रलोक चले गए। जब विष्णु जी की निद्रा टूटी तो उन्हें अचंभा सा लगा कि यह सब कैसे हुआ। तब कन्या ने उन्हें पूरा युद्ध विस्तार से बताया, जिसे जान करके भगवान जी, भगवान विष्णु अति प्रसन्न हुए और उन्होंने कन्या को वरदान मांगने को कहा। तब कन्या ने भगवान से कहा, मुझे ऐसा वर दें कि अगर कोई मनुष्य मेरा उपवास करे तो उसके सारे पापों का नाश हो उसे विष्णु लोक मिले। तब भगवान विष्णु ने उस कन्या को एकादशी नाम दिया और कहा कि इस व्रत के पालन से मनुष्य जाति के लोगों के पापों का नाश होगा, उन्हें विष्णु लोक अवश्य ही मिलेगा। उन्होंने यह भी कहा, इस दिन तेरे और मेरे भक्त समान होंगे। यह व्रत मुझे सबसे ज़्यादा प्रिय होगा। जिस मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति करना हो वो भगवान विष्णु के इस एकादशी का व्रत करेंगे और जो लोग करेंगे उसे निश्चित रूप से मोक्ष की प्राप्ति होगी। इस प्रकार भगवान चले जाते हैं और एकादशी का जन्म सफल हो जाता है। इस प्रकार एकादशी का जन्म उत्पन्ना एकादशी से होता है और तब से ही आज तक इस व्रत का पालन किया जाता है। इसे सर्वश्रेष्ठ व्रत कहा जाता है। पंचांग के अनुसार उत्पन्ना एकादशी का व्रत 20 नवंबर यानी कि रविवार के दिन रखा जाएगा। फिर से बता दूं कि यदि आप साल भर एकादशी का व्रत का अनुष्ठान करना चाहते हैं तो उन्हें आज यानी कि मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष की एकादशी से ही आपको व्रत शुरू करना चाहिए। उत्पन्ना एकादशी के दिन कुछ विशेष उपाय करने से सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है और साथ ही आर्थिक तरक्की भी प्राप्त होती है। पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी की तिथि की शुरुआत 19 नवंबर शनिवार को सुबह दस बजकर के उनतीस मिनट पर हो रही है। यह तिथि अगले दिन 20 नवंबर रविवार को सुबह दस बजकर के इकतालीस मिनट तक मान्य है। ऐसे में उदया तिथि के आधार पर उत्पन्ना एकादशी का व्रत 20 नवंबर को ही रखा जाएगा। जो लोग एकादशी का व्रत 20 नवंबर को रखेंगे वे व्रत का पारण 21 नवंबर सोमवार को करेंगे। पारण का समय होगा छह बजकर के अड़तालीस मिनट से लेकर के सुबह आठ बजकर के छप्पन मिनट तक। इस समय में पारण करके व्रत को पूरा करें। इसी दिन द्वादशी समाप्त हो जाएगी और इसी दिन आपको जो व्रत के पारण का समय है, पारण आपको इसी समय करना है, तभी आपको फल की प्राप्ति होगी। अब एकादशी व्रत के कुछ नियम होते हैं। एकादशी व्रत दशमी की रात्रि से प्रारंभ हो जाता है, जो द्वादशी के सूर्योदय तक चलता है। कुछ लोग दशमी के दिन ये व्रत प्रारंभ कर देते हैं और दशमी के दिन से ही सात्विक भोजन ग्रहण करना शुरू कर देते हैं, यानी कि दशमी के दिन से ही लहसुन प्याज का सेवन भी बंद कर देते हैं। इस दिन चावल दाल किसी तरह का अन्न आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए। कथा सुनने एवं पढ़ने का महत्व अधिक होता है। इस व्रत से अश्वमेध यज्ञ का पुण्य मिलता है। प्रातः जल्दी स्नान करके ब्रह्म मुहूर्त में भगवान कृष्ण का पूजन किया जाता है। इसके बाद विष्णु जी एवं एकादशी माता की आराधना करते हैं, उसे आप भोग लगाते हैं। खास तरह के भोग तुलसी तो आपको भगवान विष्णु को निश्चित रूप से इस दिन अर्पित करना चाहिए।
दीप दान एवं अन्नदान का बहुत ज़्यादा महत्व है। जब एकादशी का पालन होता है तो किसी ब्राह्मण को बुला करके आपको दान अवश्य करना चाहिए। अगर आप दान नहीं कर सकते हैं तो पारण के पहले ही आप जो दान की चीज़ें हैं उसे आप निकाल करके रख दीजिए, आप पारण कर लीजिए, बाद में किसी पंडित किसी ब्राह्मण को वो चीज़ें दान कर दीजिए। अपनी श्रद्धा के अनुसार भोजन, पैसे, कपड़े या अन्य जरूरत का सामान आप दान कर सकते हैं। इस दिन कई लोग निर्जला उपवास रखते हैं, लेकिन जो लोग बीमार रहते हैं, जो बच्चे हैं, उन्हें निर्जला उपवास नहीं करना चाहिए, वे फलाहार करके भी व्रत कर सकते हैं। इस व्रत का फल कई यज्ञों के फल एवं कई ब्राह्मण भोज के फल से भी अधिक माना जाता है। सभी मनुष्य अपने रीति रिवाज के अनुसार एकादशी व्रत का पालन करते हैं। कथा पढ़ना एवं सुनने का महत्व बहुत ज़्यादा है इस व्रत में। इस प्रकार एकादशी का जो आप व्रत करेंगे तो निश्चित रूप से आपके जीवन में हर चीज़ की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन आपको खास तरह के उपाय भी अवश्य करना चाहिए। अगर आपके जीवन में कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है तो खास उपाय आप अवश्य करें, आपकी परेशानी बहुत आसानी से दूर हो सकती है। इस दिन तुलसी की जड़ की थोड़ी सी मिट्टी लेकर के पानी में डाल करके आप स्नान कीजिए। एक चुटकी चुटकी आप मिट्टी लेकर के आप स्नान करें, फिर आप साफ जल से भी स्नान कर लें। साफ सुथरे कपड़े पहन करके भगवान विष्णु की पूजा करें। इससे आपका स्वास्थ्य की जो समस्या है उसमें आपको राहत निश्चित रूप से मिलेगा। अगर आपकी कारोबार मंदा चल रहा है तो तरक्की के लिए पांच गुंजा फल श्री भगवान विष्णु के सामने रख करके उनकी पूजा करें। इसके बाद गुंजा फल को अपनी तिजोरी या गले में रख लें। ऐसा करने से कारोबार में लाभ आपको बस प्राप्त होगा। नकारात्मक ऊर्जा से मुक्ति पाने के लिए भगवान विष्णु की आराधना के समय दस मुखी रुद्राक्ष की पूजा करें। उसके बाद उसे गले में धारण कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके ऊपर किसी ने तंत्र मंत्र या कोई नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव आपके ऊपर है तो ये चीज़ करने से वो दूर हो जाएगा। पारिवारिक रिश्तों में मजबूती चाहते हैं तो आपको भगवान विष्णु की पूजा के बाद ब्राह्मण का आशीर्वाद लीजिए, उन्हें दक्षिणा स्वरूप कुछ आप भेंट अवश्य करें। इससे आपके ऊपर भगवान विष्णु की कृपा होगी, आपकी जो पारिवारिक रिश्ता है उसमें भी मजबूती आएगी। गृह कलेश से मुक्ति चाहते हैं तो अपने घर के मंदिर में दक्षिणावर्ती शंख की स्थापना करें, उसकी रोली धूप दीप से पूजा करें, आपके घर की सुख शांति हमेशा बनी रहेगी। ऐसे भी जान लीजिए कि हर हिंदू के घर में दक्षिणावर्ती शंख तो होना ही चाहिए। अगर आपको अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की चाहते हैं तो स्नान करने के बाद भगवान विष्णु की आप धूप दीप से पूजा करें और एक मंत्र है ओम गोविंदाय नमः, इस मंत्र का आप एक से आठ बार जाप कीजिए। एकादशी के दिन करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इससे आपके कार्य क्षेत्र में आपकी आर्थिक उन्नति निश्चित रूप से होगी।
दाम्पत्य जीवन में अगर आप मधुरता चाहते हैं तो एकादशी के दिन सुबह स्नान के बाद साफ सुथरे कपड़े पहन करके भगवान विष्णु के साथ तुलसी जी का भी आप विधिवत पंचोपचार पूजन करें। इससे आपकी जो भी दाम्पत्य जीवन में जो भी कठिनाई है दूर होगी, दाम्पत्य जीवन में मधुरता निश्चित रूप से आती है। तो आज मैंने आपको बताई कि उत्पन्ना एकादशी के दिन आपको क्या करना चाहिए, किस तरह से एकादशी माता का जन्म हुआ और एकादशी का व्रत आपको कैसे करना है, क्या खास उपाय करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें तथा अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इस उपाय को करेंगे तो उसके जीवन में भी भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होगी और जीवन की हर समस्या दूर होगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।